हेलो दोस्तों, तो अगर आप वेब डेवलपमेंट करते हो तो आपने ये .env नाम का पैकेज है वो जरूर से यूज किया होगा। देखिए यहाँ पे मैं हूँ N P M J S dot com नाम की वेबसाइट पे और यहाँ पे एक बहुत ही फेमस पैकेज है जो कि है .env, और इसका हम तब यूज करते हैं जब हमें एनवायरमेंट वेरिएबल जो कि हमारी .env files होती है उनको रीड करना है हमारे प्रोजेक्ट के अंदर। और हमारे प्रोजेक्ट के अंदर जब हम .env file use करते हैं तो उसके पीछे एक पर्पज होता है, और वो पर्पज ये है कि हमारे उस फाइल के अंदर बहुत सारे सीक्रेट्स होते हैं, जैसे कि उसके अंदर हम एपीआई कीज रखते हैं, फिर हमारा जो प्रोजेक्ट है वो जिस भी पोर्ट पे रन हो रहा है वो पोर्ट नंबर हम वहाँ पे डिफाइन करते हैं जो कि बहुत ही कॉन्फिडेंशियल होती है और हम नहीं चाहते कि वो कहीं से भी लीक हो, इसलिए हम उसे .env के अंदर रखते हैं। बट ये जो .env है उसके अंदर कुछ फ्लॉज है। यहाँ पे अगर आप अभी देखेंगे, यहाँ पे इस पेज की फर्स्ट लाइन जो कि है announcing dot E N V X run anywhere multi environment and encrypted environments. तो यहाँ पे जो .env है उनके जो क्रिएटर है उन्होंने खुद से एक नया पैकेज इंट्रोड्यूस कर दिया है जो कि है .envx। तो अभी हम चलते हैं .envx के इस पैकेज डायरेक्टरी में, और अभी आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है a better .env from creator of .env, मतलब इसे खुद .env के क्रिएटर ने बनाया है। और ये क्या फायदा प्रोवाइड करता है हमें, देखिए हमारी जो ट्रेडिशनल .env है वो कहीं पे भी क्रॉस प्लेटफॉर्म पे रन नहीं होती है। मतलब कि हो सकता है कि आपका प्रोजेक्ट जो है वो बेसिकली उबंटू के अंदर काम कर रहा है, लेकिन जब आप उसे विंडोज के अंदर रन करोगे तो उसके अंदर एरर आ जाए। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए पहले हम क्या करते थे, क्रॉस डैश ई एन वी नाम का एक पैकेज है उसका यूज करते थे जो कि हमें फीचर प्रोवाइड करता था जो कि था क्रॉस प्लेटफॉर्म कंपेटेबिलिटी। लेकिन अभी अगर हम .envx use करते हैं तो ये फीचर हमें बाय डिफॉल्ट मिल जाने वाला है। उसके बाद जैसे कि मैंने ये बताया कि मल्टी एनवायरमेंट, जैसे कि आपका अगर प्रोडक्शन के लिए सेपरेट एनवायरमेंट फाइल है जैसे कि dot E N V dot production, या फिर डेवलपमेंट के लिए अलग एनवायरमेंट फाइल है dot E N V dot development, and same way में dot E N V dot staging भी हो सकता है। तो ये वेरी करता है आपके प्रोजेक्ट के फ्लो के ऊपर और उसके स्ट्रक्चर के ऊपर जिस तरह से आपने डिफाइन किया हो। तो हमें इसकी भी नीड होती है, तो मल्टी एनवायरमेंट भी हम इसके थ्रू अचीव कर सकते हैं और वो भी विदाउट cross-env का यूज किए हुए। देन इसका एक और पावरफुल फीचर है जो कि मेरा तो बहुत फेवरेट बन गया है, और वो है इंक्रिप्टेड एनवायरमेंट्स। मतलब कि आप जो भी .env file के अंदर एनवायरमेंट वेरिएबल पुट करते हो वो प्लेन टेक्स्ट के अंदर होते हैं और कोई भी उसे रीड कर सकता है अगर वो चाहे। बट अगर आप इस पैकेज का इंक्रिप्शन का फीचर यूज करोगे तो आपके वो जो एनवायरमेंट वेरिएबल है वो अनरीडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएंगे और वो इंक्रिप्ट हो जाएंगे। तो ये सारी चीजें कैसे करनी है वो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए अभी चलते हैं वीएस कोड के अंदर और मैं आपको इसका प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो अभी मैं आ चुका हूँ अपने वीएस कोड के अंदर और मैंने यहाँ पे एक अपना ट्रेडिशनल प्यारा दुलारा पैकेज जो कि है .env उसको यहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ है। और अभी अगर मैं इस कोड को रन करूंगा तो आप देखना ये जो हमारा .env package है वो यहाँ पे मैंने एक फाइल रखी हुई है जिसका नाम है .env, उसको रीड कर रहा है और यहाँ पे ये सारे कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे प्रिंट कर रहा है। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर मैं चाहूँ तो ये सेम चीज हमारा ये जो नया पैकेज है जो कि है .envx उसके हेल्प से भी कर सकता हूँ। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, ये जो पैकेज है इसे इंस्टॉल करना है।
लेकिन इससे पहले हम ये जो हमारा ट्रेडिशनल पैकेज है जो कि है .env, उसको अनइंस्टॉल करेंगे। तो अभी मैंने इसे अनइंस्टॉल कर दिया है और अभी हम यहाँ पे ये जो पैकेज है उसे इंस्टॉल करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं .envx को इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हमारा .envx install हो चुका है और अभी हमें इसका यूज करने के लिए ये जो पैकेज है उसको सिंपली यहाँ से रिमूव करके .envx कर देना है। एंड then अभी अगर हम अगेन इसे रन करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे हमें सेम आउटपुट मिल रहा है जैसे हमें हमारे .env package में मिल रहा था। लेकिन यहाँ पे अब की बार ये जो हमारा .envx है उसके थ्रू ये पूरा प्रोसेस हो रहा है और तभी यहाँ पे आपको एक लॉग दिख रहा है जो कि है injecting env2 from .env। मतलब ये जो हमारी .env file है उसके अंदर से इसने दो एनवायरमेंट वेरिएबल रीड की है और इसका ये यहाँ पे लॉग है जो कि हमने प्रिंट करवाया है। अभी ये तो हो गया कि अगर हम .env ट्रेडिशनली जो हम फाइल क्रिएट करते हैं जो कि एक हमारा सिंगल एनवायरमेंट के लिए होता है वो तो बहुत ही आसानी से हो रहा है और वो इस पैकेज से भी होता है और वो हमारे पुराने वाले .env से भी होता है। लेकिन अभी अगर हमें इसके अंदर मल्टी एनवायरमेंट सपोर्ट चाहिए, जैसे कि मैं .env dot development भी रीड कर पाऊँ और .env dot production भी रीड कर पाऊँ, तो वो हम कैसे करेंगे? और इसके लिए अगेन हमें और कोई डिपेंडेंसी नहीं चाहिए, हम इसी पैकेज की हेल्प से करने वाले हैं। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे दो फाइल्स क्रिएट करता हूँ। पहली होगी .env dot development and एक और होगी जो कि होगी .env dot production। तो ये दोनों फाइल्स मैंने यहाँ पे क्रिएट कर ली है और अभी ये जो सारे एनवायरमेंट वेरिएबल है वो मैं इसके अंदर पुट करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसकी रेप्लिका बना ली है। अभी चलते हैं हमारे पैकेज डॉट जेसन के अंदर और यहाँ पे अभी हमने देखिए ये जो हमारी स्टार्ट स्क्रिप्ट है जो कि हम यूजुअली प्रोडक्शन के लिए यूज करते हैं उसको हम थोड़ा मॉडिफाई करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, यहाँ पे ये जो स्टार्ट स्क्रिप्ट है उसके आगे मुझे लिखना है dot E N V X and then यहाँ पे मुझे इसका एक कमांड है जो कि है रन कमांड, वो टाइप करना है और यहाँ पे मुझे हाइफन एफ करके मेरी जो फाइल है जो कि इसके अंदर यूज होने वाली है उसको मेंशन करना है। तो हमारे केस में हमारी ये जो स्टार्ट स्क्रिप्ट है वो प्रोडक्शन के लिए यूज होगी, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा dot E N V dot production and then यहाँ पे आपको अपने जो रेगुलर कमांड है उनको रन करने के लिए यहाँ पे डबल डैश लगाना है एंड then आपको लिखना है node index dot J S. And in the same way जब हमें हमारा डेवलपमेंट एनवायरनमेंट रन करना होता है तो हम यहाँ पे एक डेव स्क्रिप्ट क्रिएट करते हैं और इसके अंदर हम लिखेंगे सेम वे में dot E N V X run hyphen F, लेकिन यहाँ पे जो फाइल का नाम होगा वो होगा dot E N V dot development. Now हमारे पास अभी नोडमॉन इंस्टॉल नहीं है इसलिए मैं यहाँ पे node index dot J S ही लिखूंगा एंड then अभी हम इसे सेव कर देंगे। लेकिन जब आप एक्चुअली में डेवलपमेंट कर रहे होगे तो आपको यहाँ पे नोडमॉन लिखना है। अभी देखिए इसे मैं क्लियर करता हूँ और अगेन यहाँ पे अगर मैं npm स्टार्ट करूंगा तो अब देखना क्या होने वाला है। अभी देखिए यहाँ पे दो लॉग आ रहे हैं जिसमें से पहला तो है injecting E N V two from dot E N V dot production, मतलब कि ये वाली फाइल तो हमारी रीड हो गई, लेकिन एक और फाइल रीड हो रही है जिसकी हमें नीड नहीं है। और इसके लिए हम क्या करने वाले हैं, हमारी ये जो इंडेक्स डॉट जे एस है जिसमें हम पहले ये जो दो लाइंस लिखते थे इसकी हमें नीड नहीं है, इसे मैं यहाँ से कमेंट कर दूंगा। और अभी देखना इसका मैजिक। अभी मैं जैसे ही यहाँ पे npm स्टार्ट करता हूँ तो हमारे जो एनवायरमेंट वेरिएबल है वो भी dot env dot production से सक्सेसफुली रीड कर रहे हैं और हमें वो जो दो लाइन थी वो भी यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली हमारे प्रोसेस .env के अंदर इंजेक्ट हो गए। अभी अगर हम यहाँ पे npm run dev करके देखेंगे जो कि हमने dot env dot development के लिए किया था तो वो भी यहाँ पे सक्सेसफुली रन हो चुका है। आप देखिए injecting env to from dot env dot development और यहाँ पे भी सक्सेसफुली है हमारा एनवायरमेंट वेरिएबल प्रिंट हो रहा है। तो ये है एक फायदा जो कि है मल्टीपल एनवायरमेंट सपोर्ट का, जो कि हमें dotenvx प्रोवाइड करता है और ये फीचर बहुत ही कमाल का है। अभी इसका एक और तोड़ू फीचर है जो कि था इंक्रिप्शन, तो इसके बारे में हम बात करते हैं। अभी देखिए ये जो फाइल है मैं इसे डिलीट कर देता हूँ बिकॉज हमें उसकी नीड नहीं है। एंड अभी अगर हम dot E N V dot development में जाएंगे या फिर dot E N V dot production में जाएंगे तो आपको यहाँ पे एक चीज दिखेंगी और वो चीज ये है कि ये जो हमारे पोर्ट और एपीआई की है, बेसिकली हमारे जो एनवायरमेंट वेरिएबल है वो एक प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट में है, जो कि एक सिक्योरिटी का इश्यू बन सकता है अगर ये dot E N V dot production किसी तरह से कंट्रोल में आ जाती है अटैकर के द्वारा। तो इसको इंक्रिप्ट करने के लिए हमें ये जो हमारा dotenvx है वो एक फीचर प्रोवाइड करता है जो कि है dotenvx encrypt। तो जैसे ही ये dotenvx रन था वैसे ही हमारे पास एक और स्क्रिप्ट है, एक और कमांड है जो कि हमें dotenvx प्रोवाइड करता है और उसका हम यूज करने वाला है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, यहाँ पे इसे कॉमा लगाऊंगा और यहाँ पे एक और स्क्रिप्ट बनाते हैं जो कि है स्टार्ट env encrypt और इसके अंदर हम एक कमांड लिखेंगे जो कि है dotenvx encrypt और इसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है डैश एफ जो कि बेसिकली डिनोट करता है फाइल को। तो यहाँ पे हम कौन सी एनवायरमेंट फाइल है जिसे इंक्रिप्ट करना चाहते हैं तो वो है हमारे dot E N V dot production। तो इसे हमें इंक्रिप्ट करना है, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसे मैं यहाँ से क्लियर करता हूँ एंड देन अभी अगर मैं यहाँ पे लिखूँ npm run start env encrypt, अभी जैसे ही यहाँ पे मैं एक कमांड रन करूंगा तो आप देखिए यहाँ पे लॉग आ रहा है encrypted dot E N V dot production key added to dot E N V dot keys. तो यहाँ पे अभी इसने एक नई फाइल क्रिएट की है और वो क्यों की है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन इससे पहले हम चलते dot E N V dot production file के अंदर और अभी आप यहाँ पे देखिए कि ये जो हमारे सारे एनवायरमेंट वेरिएबल थे वो यहाँ पे इंक्रिप्ट हो चुके हैं और ये अभी अनरीडेबल फॉर्मेट में है। तो ये बहुत ही कमाल का सिक्योरिटी फीचर है जो कि हमें dotenvx प्रोवाइड करता है। और अगर आपने पब्लिक की और प्राइवेट की का कॉन्सेप्ट सुना हुआ है तो ये इसकी पब्लिक की है और इसने एक प्राइवेट की बना के रखी है जो कि इसने dot E N V dot keys नाम की फाइल में क्रिएट करके रख दी है। और इन्होंने यहाँ पे एक और चीज मेंशन की है कि आपको ये जो पूरा जो फाइल है जो कि dot E N V dot keys उसको कभी भी अपने किट के अंदर पुश नहीं करना है। तो अगेन इसको आपको ऑलवेज ट्राई करना है कि इसको आप डॉट गिट इग्नोर के अंदर पुट करें। तो ये बहुत ही एक कमाल का फीचर है और ये मेरा बहुत ही फेवरेट फीचर बन गया है बिकॉज ये हमें इंक्रिप्शन प्रोवाइड करता है हमारे एनवायरमेंट वेरिएबल्स के लिए। तो ये जो dotenvx package है वो एक .env का एडवांस पैकेज है और इसे खुद क्रिएटर ऑफ .env नहीं बनाया है। तो इसके अंदर बहुत ही आगे जाके और भी इंप्रूवमेंट होंगे, लेकिन ये एक बहुत ही कमाल का अपडेट था, इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नीचे कमेंट कीजिए कि आपको ये पैकेज कैसा लगा। और अगर आपको कुछ नई जानकारी जानने को मिली है तो वो भी आप नीचे कमेंट में बता सकते हो। तो मैं मिलता हूँ आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then happy coding.